दोस्तों IPL 2025 में मेगा ऑक्शन का आयोजन होने वाला है, जिस वजह से सभी आईपीएल टीमों ने ऑक्शन के लिए अभी से ही अपना अपना प्रिपरेशन स्टार्ट कर दिया है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको IPL 2025 के लिए सभी टीमों के स्क्वाड में शामिल होने वाले कुछ बड़े प्लेयर्स की लिस्ट बताएंगे, यानी कि आईपीएल की कुछ प्रमुख टीमें कौन कौन से प्लेयर्स को टारगेट करेगी। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें। वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम आपको बता दें कि यदि आप लोग आईपीएल या फिर क्रिकेट से रिलेटेड कोई भी न्यूज सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पे फॉलो करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हम अपने टेलीग्राम चैनल पे सभी 10 आईपीएल टीमों के रिटेन और रिलीज खिलाड़ियों की लिस्ट सबसे पहले अपलोड करेंगे, तो फटाफट से टेलीग्राम पे फॉलो करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और IPL 2025 के ऑक्शन में आने वाले सात काफ़ी बड़े प्लेयर्स का नाम और उनके द्वारा टारगेट किए जाने वाले आईपीएल टीमों का नाम बता देते हैं। तो इस लिस्ट के पहले बड़े प्लेयर हैं रोहित शर्मा। रोहित शर्मा अभी मुंबई इंडियंस की टीम में है, लेकिन हाल ही में जब पंजाब किंग्स के यहाँ पे एक कोचिंग स्टाफ संजय बांगर से पूछा गया था कि यदि रोहित शर्मा ऑक्शन में आएंगे तो क्या वे लोग परचेज करेंगे, तो संजय बांगर ने कहा कि यदि उनके पास पर्स बैलेंस अवेलेबल रहा तो वो लोग 100% रोहित शर्मा के ऊपर ऑक्शन में बिडिंग करेंगे। गौरतलब है कि रोहित शर्मा यदि पंजाब की टीम में जाएंगे तो पंजाब को नया कप्तान भी मिल जाएगा और काफ़ी सारे मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि रोहित शर्मा को पंजाब की टीम अपने स्क्वाड में शामिल करना चाहती है। इसके बाद इस लिस्ट के दूसरे सुपरस्टार प्लेयर यजुवेंद्र चहल है और चहल को राजस्थान की टीम अपने स्क्वाड से रिलीज कर सकती है। तो जब चहल ऑक्शन का पार्ट बनेंगे तो चहल को जो आईपीएल टीम टारगेट करेगी उसका नाम है मुंबई इंडियंस। चूंकि मुंबई के स्क्वाड को आप देखेंगे तो पिछले 2-3 सालों से मुंबई के स्क्वाड में कोई भी बढ़िया स्पिन बॉलर नहीं आ पाया है, तो इस वजह से मुंबई की टीम इस साल के ऑक्शन में चहल के ऊपर अच्छा खासा बिडिंग करेगी और चहल को अपने स्क्वाड में शामिल करने का कंप्लीट प्रयास करेगी। इसके बाद इस लिस्ट के तीसरे बड़े प्लेयर हैं सूर्य कुमार यादव। और सूर्य कुमार यादव के बारे में हाल ही में आप लोगों ने सुना होगा कि इनको कोलकाता की टीम अपने स्क्वाड में कप्तानी ऑफर कर रही है। काफी सारे क्रिकेट रिपोर्ट्स में इसका दावा किया गया था। तो करेंट रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग सूर्य कुमार यादव को IPL 2025 में कोलकाता की टीम ऑक्शन में खरीदना चाहती है और कोलकाता चाहती है कि सूर्य कुमार यादव या तो उनके स्क्वाड में ट्रेड हो जाए या फिर ऑक्शन में वो लोग उनको परचेज कर ले। तो सूर्य कुमार यादव को केकेआर की टीम ऑक्शन से खरीद करके अपने टीम का नया कप्तान बनाने का पूरा प्रयास कर रही है। इसके बाद चौथे प्लेयर है रविचंद्रन अश्विन और अश्विन को लेकर के कुछ दिनों पहले एक रिपोर्ट निकल करके सामने आया था, जिसके अकॉर्डिंग अश्विन चेन्नई सुपर किंग्स की टीम में जा सकते हैं। गौरतलब है कि चेन्नई की टीम अश्विन को वापस से अपने स्क्वाड में लेना चाहती है, तो आने वाले समय में रविचंद्रन अश्विन को सीएसके की टीम अपने स्क्वाड में वापस से शामिल कर सकती है। इसके बाद इस लिस्ट के अगले बड़े प्लेयर है केएल राहुल। केएल राहुल का परसों यहाँ पे लखनऊ सुपर जायंट के ऑनर संजीव गोयनका के साथ एक छोटा सा मीटिंग हुआ था और इस मीटिंग में केएल राहुल के रिटेंशन के ऊपर काफ़ी ज़्यादा सवाल उठे थे। हालांकि मीटिंग का रिजल्ट जो है वो आज ऑफिशियली संजीव गोयनका जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके देंगे, लेकिन करेंट रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग यदि लखनऊ केएल राहुल को रिटेन नहीं करेगी तब उस कंडीशन में कर्नाटक के इस लोकल प्लेयर को आरसीबी ऑक्शन से खरीद सकती है। चूंकि आरसीबी को केएल राहुल की जरूरत है, केएल राहुल दिनेश कार्तिक से की तरह विकेट कीपिंग भी करके देंगे और कप्तानी भी कर देंगे, ओपनिंग बैटिंग भी कर देंगे, तो राहुल को आरसीबी टारगेट कर सकती है। इसके बाद अगले प्लेयर है ऋषभ पंत और ऋषभ पंत ने हाल ही में इंस्टाग्राम पे एक पोस्ट डाला था जिसमें उन्होंने कैप्शन में थलाइवा लिखा था और इस पोस्ट के वायरल होते देर नहीं लगा और यहाँ पे कई सारे क्रिकेट फैंस का मानना है कि ऋषभ पंत अंदर ही अंदर चेन्नई सुपर किंग्स के संपर्क में है और एम एस धोनी चाहते हैं कि जहां से वो अपना लीगेसी छोड़े वहां पर से ऋषभ पंत स्टार्ट करे, यानी कि धोनी चाहते हैं कि ऋषभ पंत चेन्नई की टीम में आ जाए और ये काफ़ी सारे रिपोर्ट्स में दावा भी किया गया है। तो कुल मिलाकर के ऋषभ पंत को चेन्नई की टीम या तो ट्रेड या फिर ऑक्शन के थ्रू अपने स्क्वाड में शामिल करना चाहती है। वहीं इस लिस्ट के अंतिम प्लेयर हैं ईशान किशन, जो कि काफ़ी बढ़िया विकेट कीपर बैट्समैन है। ईशान किशन को गुजरात टाइटंस की टीम ऑक्शन में खरीदने का प्रयास करेगी, चूंकि ईशान किशन गुजरात के लिए विकेट कीपिंग भी करेंगे और रिद्धिमान साहा से बढ़िया ओपनिंग बैटिंग भी करके दे सकते हैं, तो इस वजह से गुजरात की टीम ईशान किशन को परचेज करना चाहती है। तो ये था कुछ बड़े प्लेयर्स के प्रेडिक्टेड आईपीएल टीमों का नाम। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।